हेलो एवरीवन, मैं आराधना स्वागत करती हूँ कोयनाज किचन में। मैं आपके लिए लाई हूँ आज स्वीटी स्पेशल। तो आज कुछ मीठा बनाएंगे हम, तो चलिए शुरू करते हैं बनाना।
आज हम बनाने वाले हैं Lauki Ki Barfi. बहुत ही हेल्दी होती है और खाने में टेस्टी और बनाने में उतनी ही आसान। तो दोस्तों, त्योहारों के दिन चल रहे हैं, आप इस रेसिपी को भी बनाकर एंजॉय कर सकते हो। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। Lauki Ki Barfi बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ली है लौकी, जो करीबन आधा केजी वेट में है। तो दोस्तों, अच्छे से पील कर लीजिए, उसे अच्छे से वॉश कर लीजिए। देन आपको क्या करना है, इसे हमें कद्दूकस करना है। लेकिन कद्दूकस करने के तरीका, आप इस तरह से लौकी को दो पार्ट में डिवाइड कर लें और अंदर का जो पार्ट होता है जिसमें सीड्स आपको नज़र आते हैं हल्के हल्के, वो वाला सारा स्पॉन्जी पार्ट जो है आपको बिल्कुल निकाल देना है। इसे हम इस्तेमाल नहीं करेंगे, तो ये अंदर का सारा पार्ट निकाल दें और जो बाहर का आपको ग्रीन पार्ट दिख रहा है इसे ही हमें सिर्फ कद्दूकस करना है। तो सारी लौकी को इसी तरह से आप तैयार कर लें, अंदर का पार्ट पूरा रिमूव कर दें और ये हमने ले लिया है बाहर वाला पार्ट। अब लेंगे कद्दूकस, तो उसमें आपको क्या करना है, जो मीडियम से साइज़ का आपको ये दिख रहा है, हम बड़े साइज़ में नहीं करेंगे, मीडियम से साइज़ में इसे अच्छे से ग्रेट कर लेंगे। तो दोनों पीसेस मैंने इस तरह से करके रखे हैं। ये आपको पूरी लौकी इसी तरह से बीच का पार्ट निकाल के और इसे अच्छे से ग्रेट कर लें। अब अगला स्टेप क्या है, इसका एक्स्ट्रा पानी जो है वो हमें इस तरह से दोनों हथेलियों में दबाकर निकाल देना है। पूरी तरह भी नहीं निकालना है, हल्का हल्का हम छोड़ देंगे, लेकिन तकरीबन 70 टू 80% पानी हम इसका रिमूव कर देंगे। तो लीजिए, लौकी हमारी ये बिल्कुल रेडी है। अब चलते हैं अगले स्टेप की ओर। तो, यहाँ पर मैंने लिया है पैन, इसमें हमें डालना है देसी घी, क्योंकि मिठाइयों का स्वाद जो है वो घी में ही सबसे अच्छा आता है। तो घी को अच्छे से मेल्ट कर लेंगे। अब इसमें हम डाल देंगे जो हमने ग्रेट करके लौकी रखी है इसको।
अब हमें लौकी को करना है अच्छे से इसमें फ्राई। एक तरह से अच्छे से घी के साथ इसे भून लीजिए। जिस तरह से हम रवा का हलवा बनाते हैं और सूजी को उसमें पहले अच्छे से भूनते हैं, सेम वैसे ही हमें लौकी को थोड़ी देर इसमें अच्छे से भून लेना है। आपको हल्की हल्की सी खुशबू आनी शुरू हो जाएगी, लौकी का कलर थोड़ा सा चेंज हो जाएगा, आपको अच्छे से पता लग जाएगा कि अब हमारी लौकी जो है वो हल्की सी हमने इसमें अच्छे से फ्राई कर ली है, अच्छे से भून ली है। थोड़ी देर के लिए कवर कर देते हैं और इसे बिल्कुल फ्लेम को लो करके धीरे धीरे हम इस तरह से फ्राई करेंगे। एक से डेढ़ मिनट के बाद आप इस तरह से ढक्कन हटाकर इसे एक बार चला लें और इसी तरह से एक से दो बार चलाते हुए और बीच में कवर करते हुए आप इसे अच्छे से फ्राई कर लें। बहुत ही जल्दी ये रेसिपी बनकर तैयार हो जाती है और आज हम जो बना रहे हैं तो इसे आज हम बनाएंगे बिना मावा के। आपको इसमें जो मावा है वो मैं बहुत ही अलग तरीके से बनाना बता रही हूँ, उसी तरीके से बनाएंगे और बहुत झटपट वो बनकर तैयार भी हो जाता है। तो लीजिए दोस्तों, आप देख पा रहे होंगे जो लौकी का अपना पानी है वो हल्का हल्का ड्राई हो चुका है। अब बारी आ जाती है इसमें डालने की शुगर। तो आधा कप चीनी का मैं इस्तेमाल कर रही हूँ, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। जितना मीठा खाना पसंद करो उतनी मात्रा में शुगर को ऐड कर लें। अब देखो, जैसे ही शुगर हमने इसमें डाली तो शुगर मेल्ट होना स्टार्ट हो गई है। हल्का हल्का सा फिर से आपको लगेगा कि ये पूरा मिक्सचर गीला हो गया है। तो इसमें घबराने वाली कोई बात नहीं है, आप इसे बिल्कुल ड्राई करें, धीरे धीरे इसे बीच बीच में चलाते जाएं और बिल्कुल पूरे मिक्सचर को ड्राई होने तक पकाएं। तो दोस्तों, जब तक हमारा ये ड्राई होता है उतनी देर में हम मावा बनाकर तैयार कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने लिया है आधा कप दूध। अब इसमें डालेंगे एक चम्मच घी। इसके साथ ही मैंने यहाँ पर लिया है एक cup milk powder. Milk powder को ऐड कर देंगे। ये ध्यान रखें, अभी तक मैंने पैन को गैस के ऊपर नहीं रखा है, फ्लेम के ऊपर नहीं रखा है। पहले हम बहुत अच्छे से सारे मिक्सचर को मिक्स कर लेंगे अच्छे से, देन हम उसको फ्लेम के ऊपर ले जाएंगे। बहुत अच्छे से मिक्स कर लें। ऐसा क्या होता है, अगर हम इस तरह से मिक्स करके फिर इसको गैस के ऊपर चढ़ाएंगे तो इसमें गुठलियाँ बनने का चांस बिल्कुल नहीं रहता। बहुत अच्छे से मिक्स कर लें। ये देखिए, बिल्कुल स्मूथ मिक्सचर जो है ये रेडी हो गया है। अब हम इसे गैस के ऊपर रखकर एक से दो मिनट तक हमें पकाना है, तो ये मावा हमारा बहुत अच्छे से तैयार हो जाएगा।
है ना शॉर्टकट मावा बनाने का? आपको इसके लिए घंटों दूध को काट के और अच्छे से पका के मावा बनाने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है। तो इसी तरह से लगातार लेकिन आपको चलाते जाना है और दो से तीन मिनट लगेंगे आपको, ये बिल्कुल अच्छे से गाढ़ा हो जाएगा और एकदम मावा के फॉर्म में आ जाएगा। लेकिन इसे लगातार चलाते जाएँ ताकि इसमें जलने का स्वाद बिल्कुल ना आए। ये देखिए कितने अच्छे से और कितना गाढ़ा ये हो चुका है। इधर हमारा चीनी का जितना भी सिरप इसमें था वो सारा ही ड्राई हो चुका है और लौकी बिल्कुल ड्राई फॉर्म में आ गई है। अब बारी आती है इसमें मावा ऐड करने की। जो अभी हमने ये मावा तैयार करा है इसको हम लौकी में ऐड कर देंगे। अब एक से दो मिनट तक हमें दोनों को मिक्स करके अच्छे से पकाना है। बहुत ही आसान सी रेसिपी है और खाने में उतने ही मज़ेदार लगेगी आपको। अब मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ एसेंस, जो कि कार्डेमम का ऐड कर रही हूँ। आप चाहो तो फ्रेश वाली इलायची लेकर उसे थोड़ा सा बारीक पीस लीजिए और उसको ऐड कर सकते हैं, या अपना मन चाहा कोई भी फ्लेवर इसमें ऐड कर सकते हैं। ये देखिए काफ़ी अच्छे से पूरा मिक्सचर जो है वो सेट हो गया है, कितने अच्छे से एकदम गाढ़ा हो गया है। तो अब ये उस फॉर्म में है कि हम इसे अच्छे से सेट कर पाएँ, इसे अच्छे से जमा पाएँ। तो हमें क्या करना है, कोई भी इस तरह का आप कंटेनर ले सकते हैं या ट्रे ले सकते हैं, उसे हमें ग्रीस करना है अच्छे से। तो मैंने हल्का सा घी लिया है और इसे अच्छे से ग्रीस कर लिया है। अब इसमें अगर आप पे हो तो बटर पेपर लगा दीजिए, अदरवाइज़ आप ऐसे भी इसमें बर्फ़ी को अच्छे से जमा सकते हो। तो बटर पेपर को लगा दें, इससे क्या है और भी आसानी हो जाती है जब हम इसे डीमोल्ड करेंगे उसमें। तो लीजिए मैंने यहाँ पे बटर पेपर लगा दिया है। अब बारी आती है मिक्सचर को इस बाउल में, इस कंटेनर में शिफ्ट करने की। अब सारे मिक्सचर को हम इसमें ऐड कर देंगे। और काफ़ी अच्छे से इस तरह से बराबर कर देंगे बिल्कुल, ताकि सारा हमारी जो बर्फ़ी है वो एकदम इक्वल साइजेस में जमे। अब बारी आती है थोड़ा सा इसे गार्निश करने की। तो कोई से भी ड्राई फ्रूट आप ले लीजिए, उसको इस तरह से डाल दीजिए। मैंने यहाँ पर काजू और बादाम लिए हैं जिनको बारीक बारीक चॉप कर लिया हुआ है और ऊपर से हम इस तरह से डाल देंगे।
अब इसे किसी भी स्पैचुला से आप इस तरह से हल्का हल्का सा दबा दें ताकि सारे ड्राई फ्रूट जो हैं बर्फ़ी के अंदर काफ़ी अच्छे से चले जाएं। तो लीजिए, बर्फ़ी तो हमारी तैयार है। अब हम इसे दो तीन घंटे की रेस्ट देते हैं। आप फ्रिज में रख सकते हो इसे और उसके बाद इसके पीसेस को कट करेंगे। तो लीजिए, दो घंटे हो चुके हैं। अब हम इसे इस कंटेनर से रिमूव कर लेते हैं। तो पूरा मिक्सचर जो है काफ़ी अच्छे से सेट हो चुका है हमारा और बर्फ़ी ये बनकर बहुत ही बढ़िया तैयार हो गई है। दोस्तों, काफ़ी हेल्दी सी रेसिपी है ये, क्योंकि इसमें लौकी का हमने इस्तेमाल किया है, मावा का इस्तेमाल किया है, तो बहुत ही टेस्टी बनती है ये मिठाई। अब अपने मन चाहे पीसेस में इसको कट कर लीजिए। बहुत ही आसानी से ये पीसेस आपके इस तरह से कट जाएंगे, क्योंकि बहुत ही सॉफ्ट मिठाई ये बनकर हमारी तैयार होती है और खाने में उतनी ही टेस्टी लगती है। अब मैं आपको इसको एक प्लेट में निकाल के बता देती हूँ। ये देखिए, जितनी दिखने में मज़ेदार लग रही है उससे कहीं ज़्यादा इसका टेस्ट बहुत ही लाजवाब होता है। ये डेफिनेटली आपको खाने में बहुत ही बढ़िया लगेगी। तो दोस्तों, इसे ज़रूर ट्राई करें आप घर पर और मेरे साथ अपने कमेंट्स जो हैं वो साझा करें कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। आई होप आज का वीडियो भी आपको पसंद आएगा। रेसिपी पसंद आए तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। मैं फिर मिलूंगी आपसे बहुत जल्द एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।